हेलो फ्रेंड्स, आजकल के टाइम पे लेट मैरिजेस के चलते, री मैरिजेस के चलते और कभी-कभी पर्सनल और प्रोफेशनल कमिटमेंट्स के होते हुए 35 इयर्स या उसके बाद में प्रेगनेंसी प्लान करने वाली जो फीमेल्स हैं उनका परसेंटेज बढ़ता ही चला जा रहा है। जैसा कि हम सब लोग जानते हैं कि फर्टिलिटी प्रेगनेंसी एक एज डिपेंडेंट प्रोसेस है। जैसे जैसे एज 30 प्लस या 35 प्लस स्पेशली होती चली जाती है तो हमारी फर्टिलिटी डिक्लाइन होती चली जाती है और ये एक नेचुरल प्रोसेस है। तो ऐसे में ऑब्वियसली वो फीमेल्स जो 35 के बाद प्रेगनेंसी प्लान कर रही हैं उनके लिए स्ट्रेस में आना कि क्या प्रेगनेंसी पॉसिबल है, अगर वो प्रेगनेंसी प्लान करते हैं तो क्या प्रॉब्लम्स मदर या बच्चे को आ सकती हैं, कुछ एडिशनल रिस्क है या नहीं, या वो ऐसा क्या करे जिसके चलते इन सब चीज़ों को मिनिमाइज़ करके एक हेल्दी मदर और एक हेल्दी बेबी हमारा आउटकम हो सके। तो इसी सब चीज़ों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। यस, डेफिनेटली 35 इयर्स के बाद प्रेगनेंसी रुकना चैलेंजिंग तो है बट इम्पॉसिबल या मुश्किल नहीं है। कुछ चीज़ों का अगर हम ध्यान रखते हैं तो ये जर्नी बहुत ईजिली आप कंप्लीट कर सकते हैं। 35 इयर्स के बाद फर्टिलिटी डिक्लाइन होती है। इसका एक रीज़न ये है कि हर फीमेल, चाहे वो कोई भी हो, एक डिफाइंड ओवेरियन रिजर्व्स के साथ में बर्थ लेते हैं और उसके बाद हम उसी ओवेरियन रिजर्व्स में से हर महीने कुछ ना कुछ रिजर्व्स का इस्तेमाल करते चले जाते हैं। तो as a result with increasing age हमारी ओवरी की एग बनाने की कैपेसिटी भी कम होती है और because of genetic factors और बाकी के एक्सटर्नल फैक्टर्स की वजह से एग की क्वालिटी भी कम कॉम्प्रोमाइज़ होती चली जाती है। इसी वजह से अगर हम कंपैरिजन करें तो 30 इयर्स के नीचे अगर कोई लेडी प्रेगनेंसी के लिए प्लान करती है in an otherwise normal condition तो उनका प्रोबेबिलिटी हर मंथ के ट्रायल में लगभग 20-25% रहता है और यही प्रोबेबिलिटी रिड्यूस हो जाती है 35 टू 39 इयर्स के बीच में अगर कोई प्रेगनेंसी प्लान करता है टू 15 यानी कि 15% पे। तो ये एक नेचुरल प्रोसेस है। तो अगर आप 35 इयर्स के बाद प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो सबसे पहले तो आपको ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि ये एक अच्छी एज प्रेगनेंसी को प्लान करने के लिए नहीं है, लेकिन हाँ विद गुड डॉक्टर्स की हेल्प और प्रॉपर प्लानिंग के चलते इस चीज़ को ईजिली अकम्प्लिश किया जा सकता है और प्रॉब्लम्स को मिनिमाइज़ किया जा सकता है। तो अगर आप प्लान कर रहे हैं तो बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आप अपने डॉक्टर से मिलिए और दो चीज़ों को लेकर के उनके साथ खुल के डिस्कस करिए। नंबर वन, आपका फर्टिलिटी पोटेंशियल कितना है, आपके पास कितना टाइम है जिसके चलते आप अपनी प्रेगनेंसी ले सकते हैं, क्या आपको नेचुरल तरीके से प्रेगनेंसी होगा या ओवेरियन रिजर्व्स की कमी की वजह से आपको किसी एडवांस ट्रीटमेंट में जाने की ज़रूरत तो नहीं है, और अगर वो ज़रूरत पड़ती है तो वो टाइम फ्रेम कब होगा। तो इस चीज़ को लेकर के खुल करके आप अपने डॉक्टर से बात करिए।
सेकेंड, 35 इयर्स के बाद अगर कोई प्लान करता है तो उसमें मदर में और बच्चे में कोई कॉम्प्लिकेशंस होगी, उसके चांसेस भी बहुत ज़्यादा रहते हैं। इसलिए प्री कंसेप्शनल इवैल्यूएशन बहुत ज़रूरी हो जाता है, जिसमें ये टेस्ट किया जाता है कि आपकी बॉडी में एज फैक्टर के अलावा ऐसे कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, ऐसी कोई डेफिशिएंसीज तो नहीं है जिसके चलते अगर आप प्रेगनेंसी प्लान करेंगे तो मदर या बच्चे को कोई एडिशनल रिस्क होगा। तो ये सब टेस्ट अगर हम करते हैं जिसमें इंक्लूड होता है कि आपका ब्लड कितना है, आपको कोई थायराइड डेफिशिएंसी तो नहीं है, विटामिन डी या विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी तो नहीं है, आप प्री डायबिटिक या डायबिटिक तो नहीं है, आप ब्लड प्रेशर के हायर रिस्क पे तो नहीं है, या आपको कोई एक प्री एग्जिस्टिंग मेडिकल कंडीशन तो नहीं है। आ, इसके लिए आपके ब्लड टेस्ट कराए जा सकते हैं, आपकी बॉडी में रुबेला वैक्सीनेशन है या नहीं है, या कोई एडिशनल मेडिकल डिसऑर्डर आपकी फैमिली हिस्ट्री की वजह से या आपकी एज की वजह से तो नहीं है। तो उसके लिए एक डिटेल्ड हिस्ट्री, एग्जामिनेशन और ब्लड टेस्ट आपके डॉक्टर्स आपको कराने के लिए बोल सकते हैं। साथ ही साथ 35 इयर्स में कुछ मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटीज़ होंगी, उसके चांसेस भी ज़्यादा हो सकते हैं। तो डिपेंडिंग अपॉन कि आपके में मेंस्ट्रुअल इरेगुलरिटीज़ हैं या नहीं, आपके डॉक्टर आपको वर्कअप की सलाह दे सकते हैं। और ओवेरियन रिजर्व्स यानी कि अंडाशय में बच्चा पैदा करने की ताकत कितनी है, उसके लिए अल्ट्रासाउंड और एक ब्लड टेस्ट जिसे हम बोलते हैं ए एम एच यानी कि एंटी मुलेरियन हार्मोन, ये कराया जा सकता है। तो एक बेसिक से टेस्ट हैं जिनके जरिए आप जान सकते हैं कि आपका फर्टिलिटी पोटेंशियल कितना है, आपकी बॉडी में अपार्ट फ्रॉम एज ऐसा कोई एडिशनल रिस्क तो नहीं है जिसके चलते प्रेगनेंसी में कॉम्प्लिकेशन होगा। Once this step is done, उसके बाद अगर ये सब चीज़ें ओके आती हैं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो आपको सिक्स मंथ का ट्रायल लेना है। इस सिक्स मंथ के ट्रायल में आप फॉलिक एसिड सप्लीमेंटेशन लेना बहुत ज़रूरी समझेंगे। साथ ही साथ आप फर्टाइल डेज को फॉलो करेंगे, जो कि हमने अपने पहले की वीडियोस में बता रखा है। अगर सिक्स मंथ के ट्रायल्स में आपको प्रेगनेंसी नहीं रुक रही है या आपके इनिशियल वर्कअप में कुछ प्रॉब्लम्स आइडेंटिफाई होती हैं, तो अब आप उस कैटेगरी में आ जाते हैं जहाँ पे आपको एडवांस ट्रीटमेंट्स की ज़रूरत पड़ सकती है। तो उस चीज़ के लिए हिचकिचाइए नहीं, खुल के अपने डॉक्टर्स के साथ बात करिए और उन एडवांस ट्रीटमेंट के बारे में सोचिए। जहाँ तक बात है प्रेगनेंसी रुकने के बाद की, प्रेगनेंसी अगर 35 इयर्स के बाद में रुकती है तो ऐसे केसेस में मिसकैरेज का चांस बच्चे में, बच्चे में कुछ मैलफॉर्मेशंस होने के चांस, उनमें कुछ जेनेटिक डिसऑर्डर्स यानी जैसे कि डाउन सिंड्रोम होने का रिस्क, टाइम से पहले डिलीवरी होने का रिस्क या लेट आईयूडीज़ होने का रिस्क, स्टिल बर्थ होने का रिस्क, मदर में ब्लड प्रेशर बढ़ने का रिस्क, डायबिटीज़ होने का रिस्क, ये सब ज़्यादा हो जाता है। तो इसलिए आपकी जैसे ही प्रेगनेंसी डायग्नोस होती है आपको डॉक्टर से मिलना ज़रूरी है। कुछ स्क्रीनिंग टेस्ट होते हैं जिनके ज़रिए ये पता लगाया जा सकता है कि आप उस हाई रिस्क कैटेगरी में तो नहीं हैं जिसमें मिसकैरेज या ब्लड प्रेशर या डायबिटीज़ होने का रिस्क ज़्यादा होगा, तो वो पहले से ही टेस्ट करा लेने चाहिए।
कुछ सप्लीमेंट्स मेडिसिन्स के और डाइटरी सप्लीमेंट्स होते हैं जिसको अगर आप शुरुआत में ही लेते हैं तो भी इस प्रॉब्लम्स को मिनिमाइज़ किया जा सकता है। और टाइम टू टाइम चेकअप कराते रहना, time to time screening test कराते रहना वो बहुत ज़रूरी हो जाता है ताकि हम कोई भी कॉम्प्लिकेशन को होने से रोक सकें और अगर वो कॉम्प्लिकेशन हो रही है तो उसका टाइमली पता लगाया जा सके और बच्चे और मदर को होने वाले नुकसान को कम से कम रखा जा सके। अपनी मेडिसिन्स को टाइम से लीजिए, हेल्दी डाइट को फॉलो करिए, स्मोकिंग और अल्कोहल से दूर रहिए, अपने टेस्ट बराबर से कराते रहिए, सप्लीमेंट्स बराबर से लीजिए और सबसे ज़रूरी बात, बेड रेस्ट को अवॉइड करिए। अगर आप ये सब चीज़ें करते हैं then trust me 35 years के बाद डेफिनेटली प्रेगनेंसी रुकना चैलेंजिंग तो है लेकिन मुश्किल नहीं है।